नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हां, आइए आज हम सभी जानते हैं एक बेहद ही खास टॉपिक के बारे में। बेहद शुभ है 17 मार्च का दिन, शनिदेव चमकाएंगे कुछ लोगों की किस्मत। आइए जानते हैं कैसे। जी हाँ, चैत्र कृष्ण पक्ष 17 मार्च को शदायिनी पुण्यदायिनी शनि अमावस्या पड़ रही है। शनिवार को पड़ने वाली अमावस्या को शनैश्चरी अमावस्या कहा जाता है। इस संयोग के कारण इस दिन भगवान शनि को खुश करने के लिए अच्छा माना जाता है। जिस किसी के ऊपर शनि की साढ़े साती या फिर ढैया चल रही होती है, कुछ उपाय करने से उसका प्रभाव कम हो जाता है। जी हाँ, सबसे पहले आइए जानते हैं मेष राशि के बारे में। जी हाँ, इस राशि के लोग शनिदेव को तेल चढ़ाएं और हनुमान चालीसा का पाठ करें। वृष राशि, जी हाँ, शनैश्चरी अमावस्या के दिन सूर्योदय से पहले उठकर और स्नान के बाद सवा किलो तुअर की दाल मिट्टी के कलश में भरें, उस पर सरसों के तेल का चौमुखा दीपक लगाएं, आसन पर बैठकर शनिदेव का ध्यान करें। जी हाँ, इसके बाद मिथुन राशि, शनैश्चरी अमावस्या के दिन सूर्योदय से पहले उठकर और स्नान के बाद सवा किलो साबुत हरे मूंग हरे रंग के कपड़े में बांधकर स्टील के बर्तन में घर के पूजा स्थान में रखें। शनिदेव का ध्यान करते हुए बर्तन के ऊपर सरसों के तेल का चार बत्ती वाला दीपक जलाएं। शनिदेव का ध्यान करें और यह बर्तन किसी बुजुर्ग व्यक्ति को दक्षिणा समेत दान कर दें। कर्क राशि, जी हाँ, शनि अमावस्या के दिन पीपल देवता पर सुबह सुबह जल चढ़ाएं, आपको लाभ होगा। सिंह राशि वाले इस दिन आप सवा किलो गेहूं लाल कपड़े में बांधकर पूजा स्थान में रखें। शनिदेव का ध्यान करके अपनी सारी समस्याओं से मुक्ति का आग्रह करें, आपको लाभ होगा। कन्या राशि वाले लोग काली उड़द की दाल को गरीब में बांट दें। तुला राशि वाले इस दिन कुष्ठ रोगियों को भोजन कराएं और दान में काली चीजों का दान करें। वृश्चिक राशि वाले शनि अमावस्या के दिन शनि मंदिर जाकर के वहीं पर स्थापित शमी के पेड़ की पूजा करें। धनु राशि वाले इस राशि के लोग सुबह घर में नियमित पूजा के बाद सवा किलो चने की दाल पीले कपड़े में बांधकर उसमें दस का सिक्का रखें। अब शनिदेव का ध्यान करें, यह पोटली किसी ब्राह्मण को दान करें। मकर राशि वाले शनि को खुश करने के लिए इस दिन ग्यारह बार हनुमान चालीसा का पाठ करें। कुंभ राशि वाले शाम को पीपल के पेड़ के नीचे तेल का दीपक जलाएं, उनको लाभ होगा। मीन राशि वाले, जी हाँ, मीन राशि के जातक शनैश्चरी अमावस्या के दिन सवा लीटर सरसों का तेल स्टील के पात्र में भरकर शनि मंदिर में दान करें, उनको लाभ होगा। जी हाँ दोस्तों, तो शनि के प्रकोप को दूर करने के लिए ये बेहद ही आसान तरीका था घरेलू, जिसके सहारे आप लाभ पा सकते हैं। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।